जय संविधान दोस्तों, मैं हूँ एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी लखनऊ से। आप सभी का the logical Indian YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस समय भारत के तीन राज्यों में चुनाव चल रहे हैं, जिनमें से दो राज्य और एक संघ शासित क्षेत्र है जम्मू एंड कश्मीर। वहां की विधानसभा का चुनाव चल रहा है। लेकिन आज मैं चर्चा करूंगा हरियाणा राज्य में चल रहे चुनाव पर। हरियाणा में 90 सीटें हैं। जो कोई पार्टी या गठबंधन 46 सीटें पाएंगी वो सरकार बना लेगी। लेकिन दोस्तों, वहां चुनाव लड़ कौन कौन रहा है यह बताने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि 2024 का लोकसभा चुनाव संविधानवाद बनाम धर्मवाद पर लड़ा गया था। यानी एक जो धार्मिक ध्रुवीकरण के नाम पर राजनीति होती है उसको टक्कर देने के लिए संविधान का जयघोष किया गया है, क्योंकि संविधान को बहुत हद तक नुकसान भी पहुंचाया गया है। संविधान की शपथ लेकर सरकार में बैठे पदासीन लोगों ने जिस तरह से संविधान का माखौल उड़ाया है वह अभी तक के सरकारों में अभूतपूर्व है, जिसके बचाव में अक्सर bjp और उसके सहयोगी नेता यह कहते हैं कि इंदिरा जी ने आपातकाल लगाया था, लेकिन वे भूल जाते हैं कि इंदिरा जी का आपातकाल भी हो सकता है कि शक्तियों का दुरुपयोग रहा हो, लेकिन वो संविधान में उल्लिखित प्रावधानों के अनुसार था, वो संविधान में उल्लिखित प्रावधानों के खिलाफ नहीं था। लेकिन जम्मू कश्मीर राज्य का जो दर्जा छीना गया या वहां जो पांच वर्षों तक चुनाव रोका गया, ये दोनों ही संविधान के खिलाफ था। ऐसे ही सुप्रीम कोर्ट ने घोषित किया कि जो इलेक्टोरल बॉन्ड था वह असंवैधानिक था। तो बहुत सारे ऐसे क्रियाकलाप सरकार के स्तर से किए गए हैं या किए जा रहे हैं जो हमारे संविधान के खिलाफ हैं, और यही कारण है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भारत का संविधान एक मुद्दा बना है। सभी राजनीतिक दल दो खेमों में बंट गए, एक वे जो संविधान के पक्ष में हैं और दूसरे वे जो संविधान के पक्ष की बात तो कर नहीं सकते, इस नाते जो धर्म के नाम पर राजनीति करते हैं उनका अपना एक गुट। लेकिन यह देखने को मिला है कि कुछ एक ऐसे दल हैं जो दोनों के बीच में चल रहे हैं और उनके सारे सवाल उन राजनीतिक दलों से हैं जो संविधान बचाने की बात कर रहे हैं। और इसमें सबसे बड़ा चेहरा, सबसे बड़ा नाम है मायावती जी का। तो ऐसे में मैं सबसे पहले चर्चा में यह देखूंगा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में कोई भी सीट न पाने के बाद हरियाणा का चुनाव में बीएसपी और मायावती जी क्या कर रही हैं। इसके अलावा एकमात्र सीट पर लड़ने वाले चंद्रशेखर आजाद जी, जो नगीना की लोकसभा सीट से चुनाव जीते हैं, वे हरियाणा के विधानसभा चुनाव में कहां हैं।
आप सब जानते हैं कि नगीना में भले ही congress और सपा के इंडिया गठबंधन ने खुला समर्थन नहीं दिया था चंद्रशेखर को, लेकिन आम मतदाताओं ने वहाँ पर जो अन्य जगह के मतदाता इंडिया गठबंधन को वोट दिए थे, वहाँ पर नगीना में चंद्रशेखर को वोट दिए थे। लेकिन ये वही मतदाता थे जो संविधान बचाने के लिए सड़कों पर थे या होते हैं, या जो संविधान बचाने के पक्षधर हैं, या जो संविधान की शक्ति को मजबूत करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। लेकिन हरियाणा के विधानसभा चुनाव में चंद्रशेखर आजाद कहाँ हैं, इनको भी हम देखेंगे। लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन की प्रमुख सहयोगी पार्टी आम आदमी पार्टी, वो हरियाणा के चुनाव में कहाँ है? हम इन तीनों पर चर्चा करेंगे, साथ ही congress पर और भाजपा पर चर्चा करेंगे। हम सब जानते हैं कि हरियाणा में पंद्रह वर्षों से bjp का राज है, जिसमें से दो कार्यकाल तो पूर्ण बहुमत का चला है और तीसरा जो है गठबंधन का है, जजपा का। ऐसे में वहाँ bjp के हाथ से सत्ता लेना विपक्षी पार्टियों और नेताओं का मूल लक्ष्य है और होना चाहिए, और इसलिए सबको मिलकर चुनाव लड़ना चाहिए। यदि मिलकर चुनाव नहीं लड़ते हैं लेकिन फिर भी वहाँ चुनाव लड़ते हैं तो ये विपक्ष के वोटों का बंटवारा है। और bjp को यह देखा गया है कि वो चुनाव जीतने के लिए दो तरफा रणनीति अपनाती है। एक तो अपने पक्ष में ध्रुवीकरण करती है, दूसरा जो उसके खिलाफ वोट होता है उसको बांटती है। आपने सुना होगा 2024 के चुनाव में जब उत्तर प्रदेश में bjp की सीटें घट गई हैं तो bjp के नेताओं ने कहा कि उन्हें बीएसपी के इतने खराब प्रदर्शन की उम्मीद नहीं थी, यानी बीएसपी ने कम वोट काटा, सरेआम कहा है भाजपा के नेताओं ने। यानी कि बीएसपी जो इंडिया गठबंधन में नहीं शामिल हुई या इंडिया गठबंधन ने बीएसपी को नहीं शामिल किया, दोनों में से गलती जिसकी भी हो, इस पर फायदा लेने की नजर bjp की थी। और आप जानते हैं कि जिन तीन प्रदेशों में bjp लोकसभा में मुंह की खाई है, उनमें से एक उत्तर प्रदेश के बाद दो हरियाणा और तीसरा महाराष्ट्र है। इन तीन जगहों पर bjp को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है 2024 के लोकसभा चुनाव में। तो ऐसे में हरियाणा में जबकि तब बीएसपी वगैरह कहीं नहीं थे और आम आदमी पार्टी और congress मिलकर चुनाव लड़े थे, तो लगभग आधे आधे पर बंटवारा हुआ था bjp और यानी एनडीए और इंडिया में।
आज अगर बीएसपी वहाँ के एक राष्ट्र क्षेत्रीय पार्टी के साथ गठबंधन बनाकर लड़ रही है और चंद्रशेखर आजाद रावण की पार्टी भी वहाँ के एक क्षेत्रीय राजनीतिक दल के साथ चुनाव में गठबंधन बनाकर आया, और खासकर वो तो उस दल के साथ है जो अभी सत्ता में रहा है। तो क्या ये विपक्षी वोटों का बंटवारा नहीं है? आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल या दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया दोनों को जमानत उसी समय दी गई है जब हरियाणा में विधानसभा चुनाव का प्रचार चल रहा है और आम आदमी पार्टी भी वहाँ अलग एक लड़ रही है। तो ऐसे में वहाँ के मतदाताओं का जो संविधान बचाना चाह रहे हैं, कहीं विभाजन न हो जाए और कहीं यह विभाजन संविधानवादी आंदोलन को कमजोर न कर दे। इसलिए मेरी वहाँ के मतदाताओं से गुजारिश है कि आप लोग यदि संविधान बचाने के पक्षधर हैं, यदि संविधानवादी शक्तियों के साथ हैं, यदि तानाशाही के विरोधी हैं, जो होना चाहिए सबको, तो आप वहाँ उस गठबंधन या पार्टी के साथ खड़े हुए जो सबसे मजबूत दिखाई दे। वो कोई भी गठबंधन या दल हो सकता है, और जो संविधान बचाने का पक्षधर हो, आप उसके साथ जुड़िए। अगर आप अलग-अलग टुकड़े में जाति और मजहब में बट गए तो संविधान कमजोर होगा, क्योंकि संविधान कभी जाति और धर्म की राजनीति करने की वकालत नहीं करता, उसका पक्षधर नहीं है। यह बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि हमारे नेताओं ने जनता के मुद्दे से अपनी जिम्मेदारी छुड़ाने के लिए मुद्दों पर चुनाव लड़ने की बजाय जाति और धर्म की राजनीति को चुनाव का सबसे प्रमुख आधार बना दिया है। लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के मतदाताओं ने बहुत बुद्धिमानी पूर्वक मतदान किया। उम्मीद है कि हरियाणा के मतदाता भी इसी प्रकार का काम करेंगे। मैं एक बात कहूँगा कि तीन या चार ऐसी पार्टियाँ हैं जो दलित राजनीति से उभरी हुई पार्टियाँ हैं। मैं पाँच पार्टियाँ मान लेता हूँ जो दलित राजनीति के नाम पर पैदा हुई हैं, जिनमें सबसे पहली है बहुजन समाज पार्टी, रामदास अठावले की रिपब्लिकन पार्टी, या इसके बाद जो है चिराग पासवान की पार्टी, जीतन राम मांझी की पार्टी, और उत्तर प्रदेश में एक नई नवेली पार्टी का उदय हुआ है आजाद समाज पार्टी, चंद्रशेखर आजाद रावण की। ऐसा क्या है कि उत्तर प्रदेश की जो दो पार्टियाँ हैं, आजाद समाज पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, ये आपस में तालमेल नहीं कर पा रही हैं। और फिर दोष किसको? फलाना बांट रखते हैं, फलाना बांटते थे, हमें को बांट के रखा है। कौन रोक रहा है एक होने में? मान लिया congress नहीं बुलाई। लोकसभा चुनाव में जब मैं कह रहा था कि बीएसपी को इंडिया गठबंधन में शामिल होना चाहिए था, तो बीएसपी के तमाम समर्थकों ने ये आरोप लगा दिया कि बीएसपी ही क्यों शामिल होगी, congress और सपा बुलाई क्यों नहीं। ये बात ही अपने आप में गलत है। राजनीतिक समीकरण में कौन बुलाया कौन नहीं गया ये नहीं देखा जाता। मायावती जी की तरफ से कितना प्रयास था इंडिया गठबंधन में शामिल होने का, शून्य शून्य था, नकारात्मक था। चलिए, congress को तो उन्होंने सांपनाथ कहा है और भाजपा को नागनाथ कहती है, फायदा उन्हीं को देती है हर समय। मैं इसको साबित कर दूंगा कि मायावती जी की पूरी राजनीति जो है किसको फायदा देने की होती है, और अब तो जनता जान गई है। लेकिन फायदा देने में इतनी दूर तक चले जाना कि चलो अखिलेश तो घमंडी हैं, मुलायम सिंह यादव से गेस्ट हाउस कांड हुआ है, congress सांपनाथ है, चंद्रशेखर आजाद रावण से क्यों नहीं सहयोग ले लिया, उनको क्यों नहीं जोड़ लिया, या वे क्यों नहीं जुड़ गए? और ये फिर ये दोनों अलग अलग पार्टी बनाकर वहां लड़ने गए हैं तो कौन सी शक्ति हासिल करने गए हैं वोट बंटवारा के सिवाय? ये राजनीतिक अति महत्वाकांक्षा है जो मुद्दे से जुड़कर नहीं है, ये निजी राज स्वार्थ की राजनीति दिखाई दे रही है। और यही कारण है कि चाहे आम आदमी पार्टी हो या चंद्रशेखर आजाद रावण की पार्टी हो या बीएसपी हो, वह वहां bjp विरोधी जो खेमा है, जो congress है वहां, ऐसी बात है कि हरियाणा में वो दूसरी सबसे बड़ी शक्ति है, उसी के वोट बैंक में सेंधमारी ये लोग कर रहे हैं। ये ऐसा इनका कोई वोट बैंक नहीं है जो कि अगर ये उस वोट को न ले तो bjp की तरफ जाएगा, बिल्कुल नहीं है। और bjp दक्षिणपंथी पार्टी है, ये साबित है। संसद का उद्घाटन हो या राम मंदिर का शिलान्यास या जीर्णोद्धार या स्थापना शिलान्यास जो भी हो, सभी में जिस तरह से प्रदर्शन किया गया प्रधानमंत्री के द्वारा, उसमें दक्षिण पंथ की साफ साफ झलक दिख रही थी। और हमारा संविधान सभी धर्मों के आदर की बात करता है, यानी प्रधानमंत्री पद पर बैठे व्यक्ति को तो ऐसे आयोजनों में जाना ही नहीं चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि ये जाकर के हिंदू धर्म को आगे बढ़ाए हैं, इन्होंने नुकसान किया है, हमारे शंकराचार्यों की अवहेलना इन्होंने की है। तो दक्षिण पंथ में भी ये नकारात्मक राजनीति कर रहे हैं। इसलिए जरूरत है कि हरियाणा में सब लोग जुट करके संविधान के पक्ष में मतदान करें।
और हरियाणा तो वैसे ही किसान, नौजवान और जवान, या नौजवान यानी बेरोजगार, जवान का मतलब जो परेशान है, जो अग्निवीर योजना से परेशान हो, किसान जिनकी तो रीढ़ ही तोड़ रही है सरकार, इन्होंने कमर कस ली है। और इनके कमर कसने का प्रभाव यह दिख रहा है कि वहां से नरेंद्र मोदी का प्रचार अभियान गायब है, नहीं तो उनकी फोटो जो बड़ी बड़ी लगती थी वो सिकुड़कर छोटी हो गई है। लेकिन जहां जनता एक तरफ उनके खिलाफ जा रही है, वहीं उत्तर प्रदेश से जाने वाले ये राजनीतिक दल सत्ता विरोधी लहर से जो एक राजनीतिक ध्रुवीकरण हो रहा है, उस वोट में सेंधमारी कर रहे हैं। और ये बात केवल मैं नहीं कह रहा हूं, हरियाणा से जितने भी लोग आ रहे हैं सब लोग यही बात कर रहे हैं। उर्मिलेश जी ने एक कार्यक्रम किया है, उसमें तीन विद्वानों को जोड़ा है, जिनमें दो प्रोफेसर और एक बामसेफ के बहुत बड़े पदाधिकारी हैं या रहे हैं। इन तीनों लोगों ने माना है कि बसपा और असपा के साथ साथ आम आदमी पार्टी, ये तीनों ही वहां वोट काटने का ही सिर्फ काम करेंगी, ये चुनाव जीतने की हैसियत में तो नहीं है। इस नाते उस वीडियो में उन लोगों ने मतदाताओं को सुझाव दिया है कि आप बिना बटे, जैसे आपने लोकसभा चुनाव में वोट किया था इंडिया गठबंधन के पक्ष में, वैसे ही हरियाणा की विधानसभा में भी वोट करिए। शेष देखना है कि 5 अक्टूबर को चुनाव होने में मतदाता क्या करते हैं और 8 अक्टूबर को परिणाम कैसा आता है। आप मेरी इस वीडियो पे कमेंट के माध्यम से अपनी प्रतिक्रिया आप जरूर मेरे तक भेजिएगा और संविधान पर लिखी मेरी पुस्तक आप में से जिसको भी चाहिए मंगवानी हो, सरल भाषा में मैंने लिखी है, तो आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। जय संविधान।